Hello guys, welcome back to my channel. This is Sukhmani Karsodhi. I'm a numerologist, a tarot card reader and a life coach. कैसे हैं आप सब लोग गाइस? तो गाइस आज का जो टैरो सेशन होने वाला है उसमें हम ये देखेंगे कि अब से अगले कुछ घंटों में आपकी लव लाइफ में क्या होने वाला है, आपकी लव लाइफ में क्या चेंजेस आने वाले हैं, वो पर्सन क्या सोच रहे हैं, क्या चल रहा है उनके मन में, या क्या उनकी तरफ से एक्शन होगा आपसे अगले कुछ घंटों में, वो आज हम सब कुछ चेक करेंगे इस रीडिंग में। सो स्टे ट्यून्ड। आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगी कि आप की रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है, आप जितने भी लोग आप इस फैमिली में जोड़ सकें, जिन भी लोगों को आप इस रीडिंग के ज़रिए हेल्प कर सकें, आप उनको प्लीज़ इस रीडिंग को शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि जब भी मैं कुछ पोस्ट करूं आपके पास इस तरीके की और वीडियोस आ जाएं। बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा, नोटिफिकेशन आ जाएगा। और साथ ही साथ गाइज अगर आपको पर्सनल रीडिंग लेना चाहते हैं आप, क्योंकि ये general reading होती है, किसी से रेजोनेट करती हैं नहीं करती हैं, तो आप उसके लिए डेफिनेटली पर्सनल रीडिंग ले सकते हैं। ठीक है, डिस्काउंट्स भी चल रहे हैं और आज जो है हमारे पास जो सेवेंथ अक्टूबर तक का ही लास्ट डिस्काउंट है। ठीक है, उसके बाद डिस्काउंट्स आपको नहीं मिलेंगे, तो आप डेफिनेटली उसके लिए मुझे कांटेक्ट कीजिएगा। ठीक है गाइज, अब हम ये देख लेते हैं आपसे अगले कुछ घंटों में आपकी लव लाइफ में क्या होने वाला है। Four of pentacles, five of pentacles, the star, तीन कार्ड्स आ गए, seven of cups, king of cups, two of pentacles, four of cups, the world, bottom of the deck है queen of wands. Okay so guys यहाँ पे सिचुएशन कुछ ऐसी है कि ये जो पर्सन है, ये पर्सन um, बहुत ही ज़्यादा इनसिक्योर हो रखे हैं एंड I feel जैसे बहुत सारे लोगों का यहाँ पे जो है ब्रेकअप हो रखा है या फिर uh, इस पर्सन को आपको खोने का बहुत डर है, जैसे कि आपको खो देंगे, आप आप इनको छोड़ देंगे। फाइव ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी है जो यहाँ पर ये बता रही है कि जैसे इस पर्सन को ऐसा लग रहा है कि जैसे इनको कोई छोड़ के चला गया है, जैसे कुछ ख़त्म हो गया हो, इस तरीके की एनर्जी में ये पर्सन मुझे दिख रहे हैं। फोर ऑफ पेंटिकल्स यहाँ पर आया हुआ है। अगेन ये कार्ड भी ये बताता है कि जैसे कुछ चला गया है, कुछ ख़त्म हो गया है, इस तरीके की एनर्जी जैसे इस पर्सन की मुझे यहाँ पर दिख रही है। और इनको इनसिक्योरिटी हो रही है कि कब you know आप इनके पास आएंगे, आप किसी और के पास ना चले जाएं। आप पॉजेसिव जैसे ये बहुत ज़्यादा आपको लेकर हो रहे हैं और अगले कुछ घंटों में हो सकते हैं। इनको डर और सताने लगेगा कि सब कुछ ख़त्म हो गया है। और जिन भी लोगों का you know ब्रेकअप हो गया है, इनको ऐसा लग रहा है कि जैसे आपने इनको छोड़ दिया हो, जैसे ये आप पे सारा ब्लेम डाल रहे हैं और कुछ चीज़ों के लिए इनको खुद भी रिग्रेट हो रहा है, ठीक है। यहाँ पे मैं ये भी देख पा रही हूँ ये पर्सन दिखा नहीं रहे हैं कि इनको क्या चाहिए है, ये क्या फील कर रहे हैं। इनके अंदर से वो आवाज़ जो है ना वो अंदर ही रह गई है, जैसे वो बाहर नहीं निकल रही है। ये दिखा नहीं रहे कि कितना हर्ट है, ये कितना इनसिक्योर होते हैं। अगर आप किसी और की बात करते हैं या फिर आप इनको छोड़ने की बात करते हैं तो ये कितना डर जाते हैं। ये सामने से नहीं दिखा रहे बट अंदर से ये पर्सन जो है बहुत ही ज़्यादा हर्ट दिख रहे हैं मुझे। टू ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी है यहाँ पे, ये मुझे चीज़ भी दिख रही है। ये पर्सन दो थॉट्स में है, जैसे इनको समझ नहीं आ रहा कि आपको कांटेक्ट करें या नहीं करें, ये अपने आप को बैलेंस कर रहे हैं। बहुत ज़्यादा इमोशनल हो रखे हैं ये पर्सन और अब से अगले कुछ घंटों में भी मुझे ऐसा दिख रहा है जैसे आपको बहुत मिस करने वाले हैं, बहुत ही याद करेंगे पुरानी बातों को। और ये बात तो मैं आपको बोल के चलती हूँ यहाँ पे कि ये पर्सन ना आपके अलावा किसी और को सोच नहीं रहे हैं। और अगर आपका ऐसा कोई डाउट्स है ना कि किसी और के पास चला जाएगा या चला गया है या किसी भी तरीके की ऐसी एनर्जी आपके मन में आ रही है, तो आप ऐसा बिल्कुल भी मत सोचिए, क्योंकि ये पर्सन सिर्फ आपके ही हैं और ये आप ही के लिए डर रहे हैं, ये आप ही के लिए इनको घबराहट हो रही है कि ये पर्सन कहीं दूर ना चले जाए। कंफ्यूज हो रहे हैं, अभी भी कंफ्यूजन में है, जैसे क्लैरिटी नहीं है कुछ चीज़ों को लेकर। इनको ऐसा लगता है कि आप किसी से बात कर रहे हैं, क्या बात नहीं कर रहे हैं, क्या मुझे इसके साथ रहना चाहिए, क्या नहीं रहना चाहिए। हो सकता है इस पर्सन के पास और भी ऑप्शंस हैं जिसमें से ये you know एक को चूज़ करें। इस तरीके की एनर्जी भी मुझे यहाँ पर दिख रही है इनके लिए। एंड इनको ना एक चीज़ समझिए कि ये पर्सन आपसे बहुत अट्रैक्टेड है, आप इनको बहुत ही ज़्यादा जैसे ना ब्यूटीफुल दिखते हैं, आप इनको इनकी फिजिकली बहुत अट्रैक्टेड है, आपकी लुक से, आपकी बॉडी से बहुत अट्रैक्टेड है, आपके बालों से, आप जिस तरीके से कपड़े पहनते हैं, आप जिस तरीके से अपने आप को प्रेजेंट करते हैं, उस चीज़ से बहुत ज़्यादा अट्रैक्टेड हैं। और ये हमेशा आप ही को लेके सोचते रहते हैं, आपके लिए बहुत पैशनेट हैं ये पर्सन। और एक्शन मुझे इनकी तरफ से ये दिख रहा है कि ये पर्सन हो सकता है आपसे आके लड़ें या कुछ भी करें, पर ये पर्सन आपके पास आते हुए मुझे दिख रहे हैं अब से अगले कुछ घंटों में। ये पर्सन दिखाएंगे नहीं, कुछ इनडायरेक्टली ऐसा कर सकते हैं जिससे कि ये पर्सन आपको अप्रोच करें, कुछ बहाने से आपको कॉल कर सकते हैं, किसी किसी you know और चीज़ से आपको कॉल कर सकते हैं, अपना प्यार भी कन्फेस कर सकते हैं, क्योंकि ये आपके बिना बहुत अकेले हो गए हैं, अब इनसे रहा नहीं जा रहा है। इनको रिग्रेट भी हो रहा है क्योंकि मुझे आपकी कुछ लड़ाई झगड़ा बहुत अलग लेवल पे हुआ हुआ दिख रहा है। डेफिनेटली गाइज एंड यहाँ पे मैं ये भी देख पा रही हूँ कि कोई भी इनको अप्रोच कर रहा है, कोई भी इनके पास आ रहा है, कोई भी इनको कुछ भी कह रहा है, इनको अच्छा ही नहीं लग रहा जैसे किसी से भी बात करना। और मुझे ऐसा भी दिख रहा है जैसे ये पर्सन जब आप इनके पास होते हैं तो शायद ये आपका ना उस लेवल पे इज्जत नहीं कर पाते हैं या आपको टाइम नहीं दे पाते। जब आप नहीं होते हैं तो ये पर्सन का जैसे ध्यान आप ही में ही लगा रहता है, इनको और कुछ भी समझ नहीं आता है। और अब इनको ऐसा लग रहा है कि मैं आपको जैसे आपको किस तरीके से सरप्राइज़ दें, आपको किस तरीके से ये बेटर फील कराएं, आपके पास कैसे आएँ, यू नो। अब इनको ऐसा लग रहा है कि पता नहीं अब मेरे पास ये आएगी नहीं आएगी, क्योंकि जब हम, हम ऐसा सोचते हैं कि हमारी चाह ज़रूर होती है तारों को छूने की, देखने की, पर क्या वो हम कर सकते हैं असली में, वो हम नहीं कर पाते। तो इनको ऐसा लग रहा है कि जैसे ये जो स्टार का कार्ड आया है, इससे इनको इस तरीके से फीलिंग आ रही है जैसे पता नहीं है वो मेरी होगी भी या नहीं, जैसे उसको पाना बहुत मुश्किल हो गया है। ये आपसे अभी भी बहुत अट्रैक्टेड हैं और इनको ऐसा लग रहा है कि जैसे अब आप इनके पास, जैसे ये आपके पास आएंगे तो आप इनको एक्सेप्ट नहीं करेंगे, पता नहीं इनको ऐसी फीलिंग जैसे आ रही हो। रात को बहुत ज़्यादा ये पर्सन आपके बारे में सोचते हैं, आपको बहुत ही मिस करते हैं और इमोशनल हो जाते हैं, बट ये सामने से ऐसा दिखाते हैं नहीं मुझे तो कोई फ़र्क पड़ता ही नहीं है, मैं तो बिल्कुल ही ठीक हूँ, मैं तो अपनी लाइफ में इंजॉय कर रहा हूँ। और आप इनके लिए पूरा वर्ल्ड है इनके। आप मेजर अरकाना से भी देखिए, यहाँ पर जो है दो कार्ड्स आ गए हैं एंड दोनों ही कार्ड्स पॉजिटिव आए हैं। कंफ्यूजन डेफिनेटली है, बट आप इनके लिए पूरा जहान है। रिकन्सिलिएशन का भी कार्ड है, अगले कुछ घंटों में रिकनसाइल कर सकते हैं आपके साथ ही, रीयूनियन हो सकता है। इनको रियलाइजेशन हो सकती है कि जैसे आप हैं तो इनकी लाइफ में सब कुछ है, अगर आप हैं तो वो सुकून है, और अगर आप नहीं हैं तो कुछ भी नहीं है। तो ये कहीं दूर से भी ट्रैवल करते हुए जैसे आपके पास आ सकते हैं, आप इनके साथ कहीं घूमने जा सकते हैं अगले कुछ घंटों में, रीयूनियन हो सकता है, प्यारी प्यारी बातें हो सकती हैं, या आपको ये बता सकते हैं कि इन्होंने आपको कितना मिस किया। और ये सब चीज़ें मुझे डेफिनेटली यहाँ पर होती हुई दिख रही हैं अब से अगले कुछ घंटों में। ठीक है, angels क्या बोलना चाहते हैं, आपके लिए क्या मैसेजेस आ रहे हैं वो मैं देख लेती हूँ। गॉड की तरफ से क्या गाइडेंस है आपके लिए। Thank you so much. अगले कुछ घंटों में ओके, वाइट ईगल। देखिए आपको क्या करना है ना, आपको जैसे कहीं ना कहीं ना भगवान से कनेक्ट करना है, ठीक है, आपको भगवान से कनेक्ट करना है। और आपकी हो सकता है आपने अभी किसी बहुत करीबी को खोया हो, जो आपके बहुत करीबी हो आपकी फैमिली में, या फिर आपके कोई दादा दादी या आपके कोई मे बी कुछ लोगों के लिए ऐसा भी हो सकता है कि कहीं ने अपने मदर फादर को खोया हो, या किसी को भी बहुत ही जो कि करीब हो आपसे, ठीक है। एंड वो जैसे आपको ब्लेस कर रहे हैं, आपको हेल्प करेंगे वो अब, अब से अगले कुछ घंटों में आपको जैसे उनकी तरफ से बहुत सारी ब्लेसिंग्स मिलेंगी, क्योंकि आप बहुत स्टक हैं, तो वो ब्लेस इस तरीके से करेंगे कि जो भी प्रॉब्लम है आप स्टक है ना, आप आगे उस चीज़ में बढ़ पाएँ, ठीक है। एंड आपको भी उनको जैसे याद करने की ज़रूरत है, उनको थैंक यू बोलने की ज़रूरत है, उनके लिए ग्रेटफुल होने की ज़रूरत है, ठीक है, जो आपको ब्लेसिंग्स दे रहे हैं। अगर आप उनसे बहुत कनेक्टेड हैं तो प्लीज़ उनको रिक्वेस्ट कीजिए कि वो आपको ब्लेस करें। उनको, उनको आप किसी चीज़ के लिए अगर आपने कुछ गलत किया उनके लिए आप सॉरी मांगिए और आप उनकी ब्लेसिंग्स को ज़रूर मांगिएगा, उससे आपको बहुत हेल्प मिलेगी अब से अगले कुछ घंटों में। ओके गाइज, अब मैं ये देख लेती हूँ और एक कार्ड मैं लूँगी आपकी गाइडेंस के लिए और क्या करने की ज़रूरत है आपको। टाइम आउट, अपने लिए गाइस कुछ टाइम आपने निकालना है। आप बिल्कुल भी अपने लिए टाइम नहीं निकाल रहे हो, बस ये सोचते रहते हो कब होगा, क्या होगा, कैसे होगा, होगा या नहीं होगा, पता नहीं, मेरे लिए अब तो मेरी ज़िंदगी में सब कुछ ख़त्म ही हो गया है। तो अपने लिए टाइम नहीं निकाल रहे हो, बस इसी उलझन में उलझे हुए हो। अपने लिए टाइम निकालो, इस मोनोटोनस रूटीन जो आपकी बन गई है रोज़ नाइन टू फाइव वाली, उससे निकल कर अपने लिए कुछ वक्त निकालो। कुछ ऐसी एक्टिविटी कर सकते हो जिससे कि आपको खुशी मिलती हो। एंड यहाँ पे बहुत लोग जो हैं अपनी ईगो के कारण उनको बहुत प्रॉब्लम हो रही होगी, उस पर भी काम करने की ज़रूरत है। आप लोगों का बर्थ डेट एक, दस, उन्नीस या अट्ठाईस को मुझे दिख रहा है, या आप इस पर्सन से डील कर रहे हो सकते हैं। ये नंबर्स आपके लिए लकी भी हो सकते हैं। एंड uh, यही बोलूँगी, अपने ऊपर ध्यान दो, अपने ऊपर ध्यान दो, क्योंकि अब जो ये लाइफ आपकी बन गई है ना, ये बहुत मोनोटोनस बन गई है। इससे टाइम निकालो, वेकेशन पे जाओ, कुछ भी करो, चाहे एक दो दिन के लिए छुट्टी लो, अपने ऊपर ध्यान देने की यहाँ पे ज़रूरत दिख रही है। इस जो रूटीन बन गई है बोरिंग सी, इससे टाइम निकाल कर आप कुछ क्रिएटिव कर सकते हैं, वो आपको बहुत उससे रिलैक्स होगा, ठीक है। और मैं ये देख रही हूँ आपके पर्सन की तरफ से क्या लव मैसेजेस आ रहे हैं आपके लिए। We were just kids when we fell in love. I was too immature to understand this love. तो जब आप इनसे मिले होंगे या आप लोग इनसे प्यार, आप दोनों आपस में प्यार में पड़े होंगे, तो हो सकता है बहुत यंग एज में हो गए होंगे, तो शायद इन्होंने यू नो वो प्यार आपका समझा ही नहीं, या आपसे शायद बहुत समय से प्यार करते हैं बट इनको पता ही नहीं था वो प्यार था या क्या था, या उतना ये समझ नहीं पाए, उतनी मेच्योरिटी नहीं थी इनके अंदर। अब इनको समझ में आ रहा है कि आप आपसे कितना प्यार करते हैं। Do you think about me the way I think about you? Do you miss me the way I miss you? I told you ये पर्सन आपको बहुत मिस कर रहे हैं, तो ये आपसे पूछ रहे हैं कि क्या तुम भी मुझे उतना ही मिस कर रही हो जितना मैं कर रहा हूँ, क्या तुम भी मेरे बारे में उतना ही सोच रहे हो जितना मैं सोच रहा हूँ। I know I hurt you and shattered your heart and soul, but I will make it up to you soon. ये आपको बोल रहे हैं मुझे पता है मैंने तुम्हारा बहुत दिल दुखाया है, मैंने तुम्हें बहुत दुखी किया है, पर मैं जल्द ही ये सब प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर दूंगा और मैं तुम्हारे पास आ जाऊंगा और सरप्राइज़ के साथ आएंगे। I will feel really I feel really guilty of spoiling our connection. तो गाइज जो इनको रिग्रेट हमें दिख रहा था रीडिंग के अंदर कि रिग्रेट इनको है, तो इनको इस चीज़ का रिग्रेट है, अफसोस इस चीज़ का है कि इन्होंने रिलेशनशिप को ख़राब कर दिया, इन्होंने इतने खूबसूरत रिश्ते को ख़राब कर दिया, इस चीज़ का इनको बहुत रिग्रेट है। I know I was careless with you. इनको पता है इन्होंने रिलेशनशिप में बहुत केयरलेसनेस दिखाई है, ये आपके साथ बहुत केयरलेस रहे हैं, इन्होंने आपकी कदर नहीं की, आपके साथ आपके इमोशंस को हैंडल नहीं किया सही से, उस चीज़ को इन्होंने ऐसे बहुत रफली और हार्शली डील किया शायद आपके साथ, इतनी इंपॉर्टेंस आपकी समझी नहीं, तो उसके लिए जैसे ये सॉरी uh, बोल रहे हों आपको। ओके, दो कार्ड्स और हैं। I ask my friends to keep an eye on you, I ask them about you. तो ये अपने फ्रेंड्स को बोलते हैं आप पे आँख रखने के लिए, आप पे नज़रें रखने के लिए, आपको स्पाई कर रहे हैं जैसे ये, क्योंकि हो सकता है आपके कोई म्यूचुअल फ्रेंड्स भी हों जो आपको भी, आपसे भी बात करते हैं, उनसे भी बात करते हैं, तो यहाँ से वो चीज़ें जैसे आपके बारे में पूछ के उधर बताते हैं, या फिर ये किसी फ्रेंड्स के थ्रू या कोई ऐसे फ्रेंड्स हो सकते हैं जो आपके अकाउंट में एडेड हो, जो इनको इन्फॉर्मेशन देते हैं। तो जैसे इन्होंने अपने फ्रेंड्स को बता रखा है आपके बारे में और ये उनको बोलते हैं आप पे नज़रें रखने के लिए। My ego didn't let me understand the feelings I have for you. इनकी ईगो जैसे मैंने आपको बताया बहुत ज़्यादा है, ईगो इश्यूज़ के कारण इनको समझ नहीं आ पाया कि इनके मन में आपके लिए कितना प्यार है। ओके गाइस, तो इस चीज़ पे दोनों को ही काम करने की ज़रूरत है। गुस्से को शांत करो, ईगो को शांत करो, रिलेशनशिप को समझो, सब चीज़ें डेफिनेटली ठीक हो जाएंगी, क्योंकि एंजल ब्लेसिंग्स भी आपके साथ हैं। इतने खूबसूरत कार्ड्स आए हैं, थोड़ा सा वक्त तो इनको भी डर है आपको खोने का, उस डर को जो है ना धीरे धीरे करके वो भी निकल जाएगा, आप दोनों की अंडरस्टैंडिंग जो है बढ़ेगी तो सब कुछ अपने आप ठीक हो जाएगा। गाइज़ ये थी आपके लिए प्यारी सी रीडिंग, आई होप आपको पसंद आई होगी। और किन टॉपिक्स पे आप रीडिंग्स देखना चाहते हैं मुझे नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में बताइएगा। इंस्टाग्राम पे जाके फॉलो कर सकते हैं एंड पर्सनल रीडिंग के लिए भी रीच आउट कर सकते हैं। कोई भी प्रॉब्लम है, सब प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन होता है, आपने हिम्मत रखनी है, हार नहीं माननी है। एक ज़िद्दी इंसान की तरह, एक ज़िद्दी बच्चे की तरह आपने अपने प्रॉब्लम से लड़ना है और आगे बढ़ना है। ठीक है, मिलती हूँ आपको अगली रीडिंग में। बाय।